और दोस्तों कैसे आप मेरा नाम है अरुन प्रभधिस है ट्राकिंटेक के और एक वीडियो में आपका स्वागत है आज हमारे पास है अल्टरा प्रो लिंक का फ्लिक जो थोड़ा सा यूनिक जरूर है और यूनिक क्यों है क्योंकि ये सिर्फ Bluetooth headphone ही नहीं है speaker भी है यहाँ इसी को आप convert कर सकते है Bluetooth speaker में या फिर headphone में इस वीडियो में मैं सब review करूंगा आपको दिखाऊँगा कि बाई ये कैसे चलता है और ये जो unique feature है वो सही में अच्छा है क्या तो ये वीडियो आप end तक देखते रहे है दोस्तो ऐसे और वीडियो मिलने के लिए और Tracking Tech Family के साथ जुड़े रहने के लिए लाल कलर के subscribe बटन पे जरूर क्लिक कीजे साथ में bell icon को भी क्लिक कीजे शेर क्यों लिखा है पता नहीं लेकिन लिखा हूँ है wireless hybrid speaker headphones twist out speaker mode 6Watt के है 3999 के है दोस्तो इसकी price इसके उपर लेकिन इससे सस्ते मिलते हैं मैंने नीचे link description में दी हुई है कुछ 3.5 ती नजार में मिल जाएंगे या उससे भी कम output है दोस्तो 3Watt into 2 मतलब 6Watt का output है Bluetooth version 4.2, input power DC 5V frequency response 20Hz to 20kHz signal to noise ratio है minus 95 dB तो आवाज अच्छा है मेरे हिसाब से and 236 grams का मतलब थोड़ा है भी होगा 2.5 hours approximate इसका charging time है और चलता है 8 गटे तर चलिए दोस्तों खोलते हैं अब इसके box को 3.5 Cable, Micro USB Charging Cable Ultra Pro Link Operation Manual let's talk about design जो इसका heart है ऐसे है headphones और ये है speakers headphones speakers foldable design है which is a good thing totally round नहीं लग रहे है मुझे generally ये round अच्छी तरह से round होता है लेकिन ये जो है ये इधर जादा narrow है और इधर जादा wide है probably क्योंकि वो speakers के जैसे उनको रखना होगा इसलिए but adjustable है देख सकते हैं ये देखिए उपर की तरफ plastic build quality है Ultra Pro Link नीचे की तरफ foam है right hand side में plastic ही है लेकिन brushed metal है अच्छा दिखता है अंदर जो है दोस्तों rubberized pads है normal है standard वाले हैं तो right hand side पे दोस्तों है on off करना है basically multi function button है और ये backward so forward backward and on off चलिए दोस्तों देखते हैं ports की तरफ ये micro SD card के लिए slot है micro USB charge करने के लिए इधर है धाई गंटा लगता है चार्ज होने को completely और ये है 3.5 mm jack चलिए दोस्तों आप करते हैं इसे चालू और देखते हैं speakers and headphones कैसे चलते हैं आगया दोस्तों flick करते हैं connect pair with flick pair कर दिया और हो गया pair मेरे ही सबसे ये उबलू हो गया इसका मतलब ये हो गया है pair interestingly दोस्तों flick जो है वो support करता है NFC को जो बहुत ही कम headphones में देखने को मिलता है थोड़ा music play करते है और देखते हैं कैसे करते हैं करते हैं जो फच्सैंट पस्तों करते हैं कि करते हैं तो दोस्तों इसकी audio quality कैसी है Good, मैं इतना ही कहूंगा सभी कुछ अच्छा है, बुरा कुछ भी नहीं है लेकिन आप अगर सोचेंगे कि आप excellent bass चाहिए या फिर excellent नीचे के जो trebles है या उपर के जो trebles है वो चाहिए या vocals एकदम अच्छे मैं नहीं कहूंगा but it is above average complain करने का मौका नहीं देंगे ये लेकिन एक बात याद रखिए इसका जो USP है वो है speaker come headphone मतलब दोनों भी ये हो गए speakers, ये हो गए headphones और ये बहुत जग़पे फाइदे मन रहेंगे समझे आप पिकनिक पे जा रहे है बस में आपको अकेले को सुनना है बस डाल दीजे काम हो गया और पिकनिक स्पोर्ट पे पहुँचे 4-5 जन है सभी को music सुनना है उल्टा कर दीजे हो गया काम आप किदर जा रहे हो आपको दोनों चीजे करने नहीं पड़ेगी एक ही कैरी कीजे एंड यू आर ड़न तो दोस्तों जरूर हमें बताईएगा कमेंट सेक्शन में आपको ये जो है अल्ट्रा प्रो लिंक के फ्लिक हेड़फोन्स एंड स्पीकर्स कैसे लगे अच्छे लगे तो बताईए अच्छे नहीं लगे तो भी बताईए कमेंट्स में क्यों नहीं अच्छे लगे और दोस्तों अगर आपको खरीदना है तो मैंने पहले जैसे का लिंक मैंने नीशे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है जले दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही अगले वीडियो तक